नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel the Trade Bull Official में। दोस्तों, इस वीडियो में यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं कि bank Nifty कल 8 मई के दिन कहाँ पे कामकाज कर सकता है, आपके कॉल पुट के क्या टारगेट रहेंगे। बट उससे पहले देखते हैं मार्केट ने फ्राइडे के दिन कहाँ पर कामकाज किया और मार्केट में कैसा दिन रहा। दोस्तों, पहले तो मार्केट ने हमें एक बहुत ही बड़ा ब्रेकडाउन दिया, गैप डाउन मिला, अनएक्सपेक्टेड मूव। Bank Nifty यहां पर फ्राइडे के दिन गैप डाउन ओपनिंग देकर बैठ गया। Bank Nifty ने पहली कैंडल अपनी दिन की इमीडिएटली गैप डाउन ओपनिंग कर कर की और यहां पर फर्स्ट मिनट में ही 43,035 इस लेवल पर जाकर अपना एक गैप डाउन बनाया। दोस्तों, इसके बाद मार्केट एक इमीडिएट पुल बैक लेती है। पुल बैक लेने के बाद मार्केट काफी देर तक यहां पर साइडवेज रहती है और साइडवेज रहने के बाद इसका एक ब्रेकआउट देती है हमें ऊपर की तरफ। दिन का हाई लगाती है मार्केट 43,587 लेवल्स के आसपास। दोस्तों, इसी लेवल पर 43,587 मार्केट में यह एक रेजिस्टेंस लेवल था, इसी से मार्केट ने रिजेक्शन ली, एम पैटर्न की फॉर्मेशन हुई और इसके बाद दोबारा से मार्केट धीरे धीरे करते करते अपने दिन के लो के आसपास यहाँ पर पहुंच गई। तकरीबन 12 बजे मार्केट ने फिर एक बार पुल बैक लिया, दिन के लो से सपोर्ट मिली। इसके बाद यहाँ पर मार्केट ने काफी देर एक कंसोलिडेशन की और उसके बाद इसका एक ब्रेकडाउन मिला। जैसे ही मार्केट ने ये देखिए दिन के लो को ब्रेक किया तो एक अच्छा फॉल हमें मार्केट में 2 बजे के बाद देखने को मिला और कंटिन्यूअसली मार्केट हमें नीचे की तरफ एक पोजीशंस बनाती हुई दिखी। मार्केट ने दिन का लो यहां पे लगा दिया 42,582 लेवल्स के आसपास। क्लोजिंग मार्केट ने दी है 42,661 पर। अब मार्केट अगर आप देखेंगे फ्राइडे के दिन 1025 पॉइंट्स bank Nifty में गिरी। इसका मेन कारण था एचडीएफसी बैंक में जो न्यूज आई थी regarding the 150 to 200 million dollar outflow जो मर्जर के बाद हो सकता है एमएसआई की तरफ से। तो उस पर्टिकुलर न्यूज इवेंट के बाद मार्केट ने एक नेगेटिविटी यहां पर देखने को मिली और मार्केट यहां पर इमीडिएटली रिएक्ट करता हुआ आपको दिखा। अब दोस्तों, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो मार्केट आपको एक trend line फॉर्मेशन करती हुई नजर आ रही होगी कि मार्केट में ये एक पर्टिकुलरली trend line rejection मिल रही है bank Nifty के अंदर, जो यहां इस लेवल से हमें दिखती हुई नजर आ रही है टुवर्ड 43,500। अब क्या हो सकता है कल, पहले देखते हैं कि ग्लोबल मार्केट्स में फ्राइडे के दिन कैसा सीन रहा, ताकि हम थोड़ा सा एक आइडिया लगा सकें कि हमारी मार्केट्स कहां पर ओपन हो सकती हैं। तो दोस्तों, ग्लोबल मार्केट्स काफी पॉजिटिव थी फ्राइडे के दिन। डाउ जोन्स जो था वो तकरीबन 246 पॉइंट्स यहाँ पर प्लस में बंद हुआ है। एनडीएक्स की बात करें नैस्डैक, तो नैस्डैक के अंदर हमने यहाँ पर 276 पॉइंट्स की एक रैली देखी है। अगर मैं एस एंड पी इंडेक्स की बात करूं तो स्टैंडर्ड एंड पुअर इंडेक्स भी यहाँ पर तकरीबन 75 पॉइंट्स प्लस में यहाँ पर बंद हुआ है। अगर हम बात करें एस डी एक्स निफ्टी की तो एस डी एक्स निफ्टी भी प्लस 54 पॉइंट के आसपास बंद हुआ है, indicating a slight gap up in the markets. ठीक है, एक gap up positive opening market में हो सकती है। लेकिन साथ ही साथ आपको याद रखना है इंडिया विक्स, जिसमें पिछले दिनों में काफी कम वॉलेटिलिटी देखी गई, अब थोड़ा सा पेस पकड़ता हुआ नजर आ रहा है। 12.2950 ये फ्राइडे के क्लोजिंग लेवल्स हैं। तो जैसे जैसे विक्स यहाँ पर मार्केट में बढ़ेगा आपको फास्ट मूवमेंट देखने को भी मिल सकते हैं। अब बात करते हैं कि मार्केट आपको ओपनिंग कहाँ पर दे सकती है। तो दोस्तों एक्सपेक्टेड है मार्केट के अंदर ओपनिंग देना तकरीबन 42,850 लेवल्स के आसपास। तो मैं यहाँ पर मार्केट के अंदर एक एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि मार्केट आपको एक गैप अप ओपनिंग दे सकती है 42,846 लेवल्स के आसपास। यहाँ पे 42,846 लेवल के आसपास आपको यहाँ पे मार्केट एक ओपनिंग दे सकती है 846 लेवल्स के आसपास। अब दोस्तों ये जो लेवल आप यहाँ पर देख रहे हो, ये, ये मार्केट ने एक रिट्रेसमेंट लेने यहाँ पर जाना है और इस पर्टिकुलर trend lines को मार्केट ने ब्रेक करना है। हो सकता है दोस्तों मार्केट गैप अप ओपन होने के बाद दोबारा से एक बार इस trend lines को रीटेस्ट करने आ सकती है नीचे की तरफ। तो आपको याद रखना है कि मार्केट में अगर गैप अप ओपन होता है और गैप अप ओपन होने के बाद मार्केट जो है इस रीटेस्ट लेवल को करती है और उसके बाद वापस ऊपर की तरफ निकलती है, तो डेफिनेटली फिर यहाँ पे कॉल की जो हमारी पोजीशंस बनेंगी वो सिर्फ और सिर्फ 42,846 लेवल्स के ऊपर ही बनेंगी, इसके इस लेवल के ऊपर ही। और लेकिन आपको लेना पोजीशन रीटेस्ट के बाद है और टारगेट्स फिर आपके ऊपर की तरफ bank Nifty में पहला 42,939 और दूसरा टारगेट 43,005 तक का भी इंट्राडे में हो सकता है। अगर मैं बात करूं पुट पोजीशन की तो दोस्तों पुट की पोजीशन हम सिर्फ एक ही कंडीशन में लेंगे, जब मार्केट गैप अप होने के बाद अपने रिजेक्शन लेवल trend lines को ब्रेक करती है और 42,000 पिछले दिन के लो 42,582 के नीचे यहां पर जाना शुरू करती है, तभी हम पुट की पोजीशन पे बैठेंगे, नहीं तो पुट को हम थोड़ा मंडे के दिन अवॉइड कर सकते हैं। टारगेट्स आपके नीचे की तरफ अगर मार्केट ब्रेक करती है तो 42,497 और 42,384, ये दो टारगेट्स आपको नीचे bank Nifty में देखने को मिलेंगे अगर मार्केट इन लेवल्स के नीचे आपको जाती हुई नजर आती है तो। सो उम्मीद करता हूं दोस्तों डिटेल्ड वीडियो थी, आपको पसंद आई होगी। अगर आई है तो लाइक का बटन जरूर प्रेस करिएगा। आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। लाइव स्ट्रीम को देखते रहें बिकॉज उसके अंदर जो मैं लेवल मार्क करता हूं आप उसका भरपूर फायदा उठा सकते हैं। तो जल्द ही मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते, थैंक यू एंड बाय।